केंद्र सरकार ने 18 से 22 सितंबर तक संसद का विशेष सत्र बुलाया है, जिसमें पांच पांच बैठकें होंगी। हालांकि सरकार ने ये साफ नहीं किया है कि अचानक से ये सत्र क्यों बुलाया जा रहा है। इसको लेकर सुगबुगाहट तेज हो गई है। आपको बता दें कि 2024 में लोकसभा चुनाव होने हैं, लेकिन उससे पहले इस साल के अंत तक देश में कई राज्यों में राज्यसभा चुनाव है। अटकलें हैं कि विशेष सत्र में one nation one election bill लाया जा सकता है। बता दें, पीएम मोदी भी एक देश एक चुनाव की कई बार वकालत कर चुके हैं। ऐसे में ये जानना जरूरी है कि One Nation One Election क्या है। क्या है One Nation One Election? आसान सी भाषा में समझा जाए तो One Nation One Election का मतलब है देश में एक ही समय पर लोकसभा और विधानसभा के चुनाव कराना। मौजूदा वक्त में सत्तारूढ़ पार्टी बीजेपी इसके पक्ष में है। पार्टी का मानना है One Nation One Election से पैसे के साथ टाइम की बचत होगी। अभी लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव अलग अलग समय पर होते हैं, वहीं लोकसभा इलेक्शन भी अपने कार्यकाल के हिसाब से होते हैं। चुनाव में होने वाले खर्चे को कम करने के लिए मोदी सरकार इस पर जोर दे रही है। One Nation One Election के क्या होंगे लाभ? बिल के समर्थन में यही तर्क दिया जा रहा है कि इससे चुनाव में खर्च होने वाले पैसों की बचत हो सकेगी। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो एक हज़ार नौ सौ इक्यावन से बावन में चुनावी खर्चा 11 करोड़ का था, जो 2019 के लोकसभा चुनाव में साठ हजार करोड़ रुपए तक पहुंच गया। One Nation One Election होने से देश के संसाधन बचेंगे और विकास की गति नहीं रुकेगी। बार बार चुनाव में आने वाले खर्चे से निजात मिलेगी। सुरक्षा बलों की तैनाती के खर्चे में कमी आएगी और ब्लैक मनी से चुनावी मैदान में उतरने वालों पर लगाम लगेगी। One Nation One Election की खामियां। भले केंद्र की मोदी सरकार इसके पक्ष में हो और विरोधियों को जवाब देने के लिए कई तर्क तैयार किए जा रहे हों, पर कहा जा रहा है कि अगर ये बिल सरकार लेकर आती है तो मोदी सरकार को इसका सीधा फायदा मिल सकता है। यानी देश की सत्ता में बैठी किसी पार्टी के पक्ष में सकारात्मक माहौल बना हुआ है तो इससे पूरे देश में पार्टी का शासन हो सकता है, जो भारत जैसे लोकतांत्रिक देश के पक्ष में नहीं। वहीं राजनीतिक दलों में मतभेद पैदा हो सकता है। इससे इतर पूरे देश में One Nation One Election के तहत लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव होते हैं तो पूरी आशंका की चुनावी नतीजों में देरी हो सकती है। अगर ऐसा होता है तो विपक्षी दलों समेत यकीनन पूरे देश में अस्थिरता बढ़ेगी, जिसका खामियाजा आम जनता को भुगतना पड़ेगा।